हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sanscari sumit और आज मैं आपके सामने लेकर आया हूं, ये कोई प्रीवियस जेन की इको स्पोर्ट नहीं है, मिनी इको स्पोर्ट नहीं है, ये है the bold new datsun redigo, जैसा कि दैटसन ने इसे बोला है बोल्ड एंड न्यू। और सामने से आप देख रहे हैं बिल्कुल इको स्पोर्ट का आपको झलक दिखेगी इसमें, चाहे हेडलैम्प हो, चाहे इसका एग्रेसिव डिज़ाइन हो, चाहे बोल्ड रेडिएटर ग्रिल हो। अगर मैं उसको एक तरफ छोड़ दूं क्योंकि वो हो गई प्रीवियस जेन, और हम इसकी बात करें तो एक बड़ा सा ग्रिल और क्रोम का बहुत ज़्यादा वर्क यहाँ पर दिया है अट्रैक्टिव बनाने के लिए, क्योंकि डार्क कलर शेड ज़्यादा हैं उसमें क्रोम जो कलर है वो काफ़ी खिल कर आता है। साइड में आपको यहाँ पर एल शेप डीआरएल की डमी दी है, इसमें भी क्रोम का वर्क है। ये टी मॉडल है, टी ऑप्शन में सब कुछ आपको मिलेगा। और यहाँ पर देखिए कितना ब्रॉड आपको क्रोम वर्क दिया है। हेडलैम्प्स नॉर्मल हैं, रिफ्लेक्टर हैं, साथ में इनबिल्ट हमारी इंडिकेटर की यूनिट है। इसके साथ ही हम साइड में चलें तो साइड में आपको दैटसन का फेंडर पर ही एक सिग्नेचर दिख जाता है और एक सिंगल वाइपर है, जैसा पहले आता था, सिंगल वाइपर के साथ ही ऑपरेट होगी, अब भी क्लीनिंग होगी विंडशील्ड की। और टायर्स का काफ़ी ज़्यादा अपग्रेड है यहाँ पर। व्हील कवर का डिज़ाइन देखिए काफ़ी अच्छा है। और सी एट के टायर्स है one sixty five seventy R fourteen के, तो चौदह इंची टायर हैं। और फेंडर पर ही आपको इंडिकेटर मिल रहा है। और साइड प्रोफाइल देखिए ये है कंप्लीट प्रीवियस जेन की तरह ही है, कोई ज़्यादा अपडेट नहीं है, लेकिन थोड़ा सा जो लेंथ है उसमें डिफरेंस आया है। छत पर वही बड़ा एंटीना और जो आपको ये ओ आर वी एम दिख रहे हैं ये मैनुअली एडजस्टेबल हैं, क्योंकि ये टी मॉडल है वो टी ऑप्शन में आएगा जो इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल होंगे। और अगर रियर क्वार्टर की बात करें तो प्रीवियस जेन की तरह ही है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है इसमें। और अगर हम क्लोजली थोड़ा जाके देखें तो देखिए जैसा एक एग्रेसिव लुक बनाने का पूरी डिज़ाइन थीम के साथ मोल्ड किया गया है विंडो एरिया को। और पीछे की तरफ से वही एक एरो टाइप का एक एरो डिज़ाइन पीछे दिया है, बीच में दैटसन का लोगो है और की से ऑपरेट होता है जो हमारा एक्सेस होता है बूट। और पीछे का रियर हैंग देखिए आप बिल्कुल भी नहीं है, तो ऑफ रोडिंग में या फिर कहीं उबड़ खाबड़ रास्तों में प्रॉब्लम नहीं होगी। ये आप कांटेक्ट कर सकते हैं नंबर्स पे। और ये देखिए मैं जिस एरो डिज़ाइन की बात कर रहा था यही है एंगुलर जो हमारे टेल लैम्प्स हैं वो दिए गए हैं यहाँ पर। और उसके बाद अगर बम्पर की बात करें, बम्पर पिछली बार की तरह ही है। और यहाँ पर इस बार जो ऐड हो गए रिफ्लेक्टर वैसे ही हैं, जो ऐड हुआ है वो है हमारे, ये देखिए स्टैंडर्ड दिए गए हैं हमारे पार्किंग सेंसर्स। की से आपको एक्सेस करना है। रेडिगो की एक बैजिंग सिंगल दी हुई है, वेरिएंट की कोई बैजिंग नहीं है। यह है रियर थर्ड क्वार्टर। इसके बाद हम आगे की तरफ चलें तो काफ़ी एक डिसेंट सा लुक है और काफ़ी वैल्यू फॉर मनी ये वाला वेरिएंट हमें मिलता है। सबसे ज़्यादा सेल जो होती है इसी वेरिएंट की है। और इसमें क्या-क्या कमी है वो आपको दिख ही रहा है, डीआरएल नहीं है। और अगर इंटीरियर की बात करें और इंटीरियर में चल के क्या-क्या डिफरेंसेस है वो मैं आपको बताता हूँ।
और गेट की सबसे पहली जो एंट्री जिसके लिए फेमस थी रेडिगो, वो थी इसकी इजी एक्सेस। अंदर जाने के लिए हमें बहुत बड़ा वाइड ओपनिंग गेट मिल रहा है, सीधा इजीली हम अंदर घुस सकते हैं। यहाँ पर पावर विंडो नहीं दिख रही आपको, ना बॉटल होल्डर दिख रहा है। पावर विंडो हमारे टॉप मॉडल में ही है, फ्रंट की है केवल, इसमें सारी मैनुअल हैं। जो सीट्स हैं आप देखिए, सीट की सबसे अच्छी चीज़ है सीट की चौड़ाई। आपको जो अंडर थाई सपोर्ट है वो पूरा मिलने वाला है, ऐसा नहीं है गाड़ी की जो लंबाई है वो कम है तो सीट्स की जो लंबाई है वो भी कम कर दी गई है। जो सामने हमारा कंसोल है वो पूरा आपको इस तरह से दिखता है, ट्रिप कंप्यूटर है इसमें, सभी तरह की जानकारी जो इन्फॉर्मेशन मिल जाती है नेसेसरी वो सब कुछ मिलेंगी। और ये एक स्टिक है जिसकी मदद से आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। गियर शिफ्ट इंडिकेटर तक है, उसी में डिजिटल हमारा आरपीएम मीटर भी दिया हुआ है। ब्रश मेटल फिनिश यहाँ पर दी हुई है, सिल्वर एसेंट्स भी दिए हैं। यहाँ पर एक कॉइन वगैरह रखने के लिए छोटा सा स्पेस दिया है। स्टीयरिंग आप देख लीजिए और हॉर्न का प्लेसिंग बिल्कुल सही जगह पर है। डुअल एसेंट हमारा डुअल टोन दी हुई है स्टीयरिंग में। ये आपको दिख रहा है यहाँ पर काफ़ी प्रीमियम फिनिश लग रही है इसकी। हालांकि केवल ब्लूटूथ और टेलीफोनी का यूज़ हो सकता है इसमें। जो टॉप मॉडल है इससे ऊपर वाला टी ऑप्शन, उसमें आपको टच स्क्रीन भी मिल जाएगा एप्पल कार प्ले के साथ और एंड्रॉयड ऑटो के साथ। यहाँ पर भी क्रोम इंसर्ट्स दिए हुए हैं। जगह जगह हमें प्रीमियम फिनिश देने के लिए कुछ एसेंट्स छोटे छोटे टचअप दिए हुए हैं। उसके बाद अगर नीचे के नॉब्स की बात करें, ये भी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है, सिल्वर फिनिश हैं। कुछ कुछ आपको क्विड से मिलते जुलते लगेंगे। यहाँ पर नीचे 12 वोल्ट का सॉकेट और सेंटर लॉकिंग का बटन, इसमें सेंटर लॉकिंग कंपनी की तरफ से ही है। की में भी आपको लॉक अनलॉक के देंगे। यहाँ पर दो बॉटल होल्डर दिए हैं, 5 स्पीड का गियर बॉक्स है। और देखिए काफ़ी लॉन्ग थ्रो में आपको मिलेंगे क्योंकि जो हाइट है वो काफ़ी ऊंची है उसको सूट करने के लिए। यहाँ पर भी नीचे एक स्पेस दिया है। इसके बाद अगर ओवरऑल बात करें तो स्पेस यूटिलाइजेशन काफ़ी अच्छा किया है। ग्लव बॉक्स भी है, उसके बाद यहाँ पर भी कुछ सामान रखने के लिए स्पेस दिया है जिसमें लाइन्स है, स्लिप नहीं होगा। और ओवरऑल जो आगे का कैबिन का आगे का हिस्सा था वो इस तरह का था, इम्प्रेसिव था लास्ट टाइम के मुकाबले। अगर हम पीछे की तरफ चलते हैं तो पीछे भी वही चीज़ हमें मिलती है जो आगे मिली थी। काफ़ी एक ब्रॉड ओपनिंग है गेट की। और सीट्स की बात करें, क्योंकि यही मात खाती हैं कुछ कार और ये भी पहले प्रॉब्लम देती थी, उतनी ही चौड़ाई है सीट की, अंडर थाई सपोर्ट पूरा, आगे की सीट पूरी पीछे हो रखी है। और मेरे बैठने के बाद, मेरी हाइट है फाइव फाइव, मेरे बैठने के बाद भी इतना स्पेस बच रहा है, काफ़ी अच्छा है। चौड़ाई काफ़ी फील होती है क्योंकि दरवाज़ों की चौड़ाई कम है, दरवाज़ों की मोटाई कम है, इस वजह से आपको फील होती है कि अंदर स्पेस मिल रहा है। जो सेंटर हम्प है वो बहुत कम है, बीच में बैठने वालों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और पीछे भी आपको मैनुअल ग्लासेस ही मिलेंगे ऑपरेट करने के लिए, मैनुअल विंडोज़। और देखिए हाइट जो है इस गाड़ी की इतनी ज़्यादा है कि हेडरूम की कभी प्रॉब्लम नहीं हो सकती। जो हाइट है one five four six M M दी हुई है यहाँ पर। निकलना और चढ़ना बहुत आसान है इसमें कार में।
उसके बाद इसी साइड आपको देखिए पेट्रोल फिलर कैप मिल रहा है, 28 लीटर की पेट्रोल टैंक दिया हुआ है इसमें। और पीछे बूट देखिए काफ़ी बॉक्सी है, 222 लीटर्स का बूट है, जितना पहले मिलता था उतना ही अब भी है। इसमें पार्सल ट्रे नहीं है, ऑप्शन जो है उसमें पार्सल ट्रे आपको मिल जाती है। और यही था इसका अंदर का हिस्सा। अब हम चलते हैं इसके दिल की तरफ, मतलब इंजन बे की तरफ। यहाँ पर साथ के साथ आप देख लीजिए मैनुअली हाइट एडजस्टमेंट जो लेवल होता है हेडलाइट्स का वो दिया हुआ है। और अगर हम सीधा चलते हैं इसके बोनट की तरफ, तो बोनट खोलने के लिए मुझे उम्मीद है एक ही हाथ से खुल जाएगा। और जैसे मैंने ट्राई करा, क्योंकि बोनट की जो बोनट एरिया है वो काफ़ी छोटा है, तो बोनट काफ़ी छोटा है और छोटा है इसीलिए इसका वज़न जो है वो भी काफ़ी कम है। एक हाथ से इजीली खुल गया। और अंदर का काफ़ी नीट सेटअप है, क्लीन सेटअप है, छोटा इंजन है, 800 सीसी वाला वेरिएंट है ये। और सारी चीज़ें अंदर आपको एबीएस यूनिट भी दिख रही है और सारी चीज़ें काफ़ी नीटली डन है। बड़े स्पेस की कोई ज़रूरत नहीं थी, उसको यूटिलाइज़ अंदर की तरफ किया। और यही था आपके सामने इस कार का पूरा आउटलुक, पूरा रिव्यू, अंदर से भी बाहर से भी। और अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए sanscari sumit चैनल को। जय हिंद।